ठीक है बच्चों, तो हम किसे वैल्यू किसकी फाइंड करनी थी, alpha upon beta plus beta upon alpha की वैल्यू आपको फाइंड करनी थी। ठीक है, तो हमने क्या लिखा, alpha upon beta plus beta upon alpha, LCM कितना आ गया हमारा, अल्फा इंटू बीटा। तो इस अल्फा की मल्टीप्लाई इधर करेंगे, इस बीटा की मल्टीप्लाई इधर करेंगे, तो ओवरऑल क्या मिलेगा आपको, alpha square plus beta square. ठीक है, तो लास्टली बच्चों अब alpha square plus beta square की वैल्यू हम नहीं फाइंड कर सकते, लेकिन alpha square plus beta square को आप ऐसे एक्सप्रेस करेंगे तो क्या लिख देंगे, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two times alpha beta. अब अल्फा प्लस बीटा भी आपके पास अवेलेबल है, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी है हमारे पास, फाइव, तो यहाँ पे रखेंगे फाइव का square minus two alpha beta. Alpha beta की वैल्यू कितने बच्चे हमारे पास, सिक्स, तो आप जब फाइव का स्क्वायर कर रहे होंगे तो कितना मिलेगा, twenty five minus two into six कितना मिलेगा आपको, ट्वेल्व, और divided by alpha upon beta, alpha upon beta कितना हमारे पास, सिक्स, दैट इज सिक्स। तो ट्वेंटी फाइव में से आप ट्वेल्व को सब्ट्रैक्ट कर रहे होंगे तो कितना बचेगा, थर्टीन डिवाइडेड बाई सिक्स। ठीक है, और तो यही हमारा फाइनल आंसर होगा। तो मुझे उम्मीद है अगर आपको कोई ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे तो आप उन्हें आराम से सोल्व कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, अगर इसी क्वेश्चन को, इसी क्वेश्चन में हमें कोई और वैरायटी देंगे तो मुझे लगता है आप कवर कर सकते हैं। जैसे सपोज करो हमें मान लिया अगर हम लिखें कि भाई one upon alpha, one upon alpha plus one upon beta, हमें केवल इसकी वैल्यू फाइंड करनी है तो आप कैसे करेंगे। ठीक है, तो बहुत ही आराम से आप अब आप इजीली कर सकते हैं। ठीक है, तो कैसे सोल्व करेंगे बच्चों इसको, हमने जब एलसीएम लेंगे, एलसीएम कितना आएगा, अल्फा इंटू बीटा, और न्यूमरेटर में क्या बन जाएगा, अल्फा प्लस बीटा। भी आपको याद होगा पिछले पेज पर अल्फा प्लस बीटा हमने कितना निकाला था, फाइव, और अल्फा इंटू बीटा कितना निकाला था हमने, सिक्स। तो one upon alpha plus one upon beta की फाइनल वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, फाइव बाई सिक्स आ गई। तो मुझे उम्मीद है आप इस प्रकार के क्वेश्चन आराम से सोल्व कर सकते हैं। समझ में आया बच्चों। अब मैं आपको कुछ होमवर्क दे रहा हूँ। तो एक्सरसाइज टू पॉइंट टू ये पहला क्वेश्चन हमने कल किया था। अब सेकंड क्वेश्चन देखो क्या करना है आपको बच्चों, find a quadratic polynomial each with the given numbers and as the sum and the product of zeros respectively. हमारे पास जो नंबर्स गिवन है, ये पहला क्वेश्चन हमने कर दिया और बाकी के पांच क्वेश्चन आपको करनी है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, मुझे उम्मीद है इनमें आपको कोई भी तकलीफ नहीं होगी। क्लियर।